हेलो जी नमस्कार मैं हूँ आपका अपना शेफ अरपाल और आप देख रहे हैं E-Times TV मुझे लगता है कि कृष्णा और कश्मीरा काफी वीक है वो कॉमेडी जॉनर में लगे रहते हैं और कई न कई वो सीरियसनेस खाना में दिखनी रही अभी तक तो अभी तक तो मेरा जो किरदार है वो as a judge का है इसलिए मैं वो element नहीं ला पा रहा हूँ कि मैं शो में खाना बनाऊँ अब इस वक्त मैं मतलब decide नहीं कर पाऊंगा बट definitely big boss जरूर कर लूँगा क्योंकि खत्रों के खिलाडी के लिए मुझे लगता है कि वो fitness की जरूरत है और वो उस उमर में मैं हूँ नहीं शायद की मैं कर पाऊंगा नमक शमक डाल देते हैं ऐसा कुछ होना चाहिए element जिससे लोग खुश हो जाएं और kitchen की और बड़ें और वो बड़ा काम कर गया टर्में तड़का में और जब यह सीजन अप्रोच किया लाफटर शेफ्स का सीजन वान जो हो रहा है यह जब अप्रोच किया गया मेरे मुझे बताया गया कलस की ओर से तो मैंने सुचा कि यह opportunity तो best opportunity है और इसे मैं खोर ही सकता हूँ मैं यह ज़रूर कहूँगा कि serious entertainment की ओर मैंने कभी बहुत ज़्यादा काम नहीं किया क्योंकि बाकी जो stars है वो serious entertainment करते हैं मैं कहींने कहीं educational kukri shows मैंने किये हैं मैंने reality shows भी किये हैं लेकिन वो बहुत जादा नहीं किये हैं वो रोजाना नहीं करता हूँ मैं बाकी जो stars जो अब ही contestants हैл वो रोजाना यह काम करते हैं तो रोजाना मेरा काम शेफ का किरदार निबाने का होता, चाहे वो टेलिविजिन में कुकरी शोर्स द्वारा हो या अपने रेस्टरांट्स में हो, तो मुझे ये जरूर था कि हाँ ये कैसे पेश आएंगे, क्या करेंगे, इनका जॉनर है ये कुकिंग, मैं इनके साथ कैसे म वो मुझे समय नहीं लगा, उनके बीच में मिक्स होने के लिए मुझे ज़्यादा समय नहीं लगा है। इसकी विक्की की भी जोड़ी है, तो बाकी भी है, सुदेश लेरी जी, निया वो भी अच्छा कर रही है, जो जैंजी गर्ल्स है वो भी अच्छा कर रही है, कृष्णा और कश्मीरा लगे हुएं, डटे हुएं कुछ न कुछ करके दिखाने के लिए, अभी तक वो बात ब बनाते हैं बनाते अगर बीच में हसी होनी चाहिए अगर है तो खाना कब बन जाता पता नहीं चलता है तो ये एलिमेंट और ये शो का जो एसेंस है वो ही है ये ये बताना नहीं कि स्टार्स देखो स्टार्स केसे खाना बना रहे हैं ये बता रहे हैं कि वो भी बना सकते हैं ह अपने लेवल पर बाकि वो खुद अपने जॉनर में बहुत बड़े एंटेटेनर्स हैं तो मज़ा आ रहा है मुझे इस चीज में तो अभी तक तो मेरा जो किरदार है वह जज का है इसलिए मैं वह आपने लिए खुद अधर बनाना पढ़ा तो जरुर कर रहा हूं हर स्टेप पे की यह करेंगे तो यह अच्छा होगा यह करेंगे तुव यह करेंगे तो यह अच्छा होगा यह element इस इसक लिए बहुत जरूरी है इसका ख्याल रखिये कि मंचुरेयन बनाना हो तो लसन अद्रक का flavor बड़ा strong होना चीए मिर्स का भी flavor strong होना चीए तो ऐसे elements जो है उनके बारे में मैं बताते जा रहा हूँ ताकि उनको वो चीद समझ में आ जाए और वो अच्छा खाना बना ले ने actually जब dish बन जाती है मैं honestly बताऊं कि जब dish बन जाती है और सब की dish बनी पड़ी रहती है ऐसा नहीं कि हर contestant अपने table पर खड़ा रहता है कहीं न कहीं एक जलक दीख जाती है सारे stars को कि हाँ आज तो यही जीतेगा क्योंकि dish बना कि आपको सामने रखनी है ठीक है और ऐसा भी नहीं कि आप अपने table के पास ही खड़े रहे हैं आप जहां मैं judge कर रहा हूँ वहाँ आके आप देख सकते हैं बात कर सकते हैं हसी मजाग क्या महौल बन जाता है लेकिन कुछ जो criteria है वो हम कोशिश करते हैं कि dish के साथ match हो और वो criteria हम शुरू में ही बता देते हैं कि इस dish की criteria क्या है judging की कि ऐसे दिखनी चाहिए ऐसे होनी चाहिए इतने pieces होने चाहिए अगर वो criteria match करती तो definitely वो stars हासिल करने के गिरदार निबाते हैं फिर उस दिन उनको star मिली जाता है तो वो सब लोग देख ही लेते हैं और अभी तक ऐसी वो बात नहीं हुई कि हाँ भे आमने judgment दिया तो नराज होगे कोई नराज नहीं हुआ तो इस वक्त मतलब उबर के definitely अली गोनी और राहूल वैदिया आ रहे हैं उबर के अली गोनी जो है एक दिन में तो ये भी बड़ी बात है और मुझे लगता है वो आगे चलके और अच्छा करेंगे मुझे लगता है कि कृष्णा और कश्मीरा काफी वीक है वो comedy genre में लगे रहते हैं और कई न कई वो seriousness खाना में दिखनी रही है अभी तक और मुझे वो एक बात देखनी है उन में और वो हमेशा कहते हैं कि अरपाल जी आप मुझे न main course जिसको हम कहते हैं रियल खाना जो घर पे खाये जाता है रियल खाना मुझे से बनवाओ तो मैं आपको बताऊंगा मैं क्या हूँ तो ये तो competition थोड़ा सा tough तो हो गई होगा अब इस वक्त मैं मतलब decide नहीं कर पाऊंगा बढ़ definitely big boss जरूर कर लूँगा क्योंकि खत्रों के खिलाडी के लिए मुझे लगता है कि वो fitness की जरूरत है और वो उस उमर में मैं हूँ नहीं शायद की मैं कर पाऊं लेकिन समय आया तो कर लेंगे देखे एक बड़ी simple सी कहानी है आप cricket कहलते है ठीक है न एंपायर जो है जब decision ले लेता है तो एंपायर का decision final होता है और आपको उसकी बात माननी पड़ती है तो मुझे ऐसा लगता है कि respect एक दूसरे के लिए होना चाहिए और अगर आप contestant है तो आप इसलिए contestant बने हैं क्योंकि आप participate करना चाहते हैं और judge को तो कहीं न कहीं चैनल ही decide करता है तो वह element judge का होता ही होता है आप शायद वह respect करेंगे हो सकता है कि judge सारी चीज़ें न निभा पाए वह सकता है जिस तरह cricket का भी empire वह शायद विराट कुली की तरह नहीं खिलता है लेकिन जब वह out देता है empire तो विराट कुली भी चुपचाप पैविलीन की ओर जाते ही हैं तो ये तो judge का respect रखना ही पड़ेगा मुझे लगता है अभी तक तो वह बात नहीं आई कि वहाँ पर arrogance दिखे मुझे honestly मैं कह रहा हूँ कि मुझे arrogance वाली बात नहीं दिखी क्योंकि मुझे लगता है कि सबसे पहले तो ये जरूर बताना चाहिए सबी contestants को कि वो जो काम कर रहे हैं वो आसान काम नहीं कर रहे हैं वो बहुत बहुत है कही ना कहीं एक winner निकलेगा या दू winner लिकलेगे सारे तो नहीं हो सकते तो किसी की चीज़ बहुत भैतरीन बनी होगी और किसी की नहीं बनी होगी तो जिसकी बनी है आज तक सब लोग agree करते आए हैं और बोलते भी आए हैं कि हाँ ये judgment सही रही है और इसकी dish भी कमाल की ब बहुत ही भैतरी चीज़ बनी है तो ये मुझे लगता है कि अभी तक मैंने वह arrogance देखा नहीं है